नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों सबसे पहले कल आपको बैंक निफ्टी के एक्सपायरी में बड़ा मोमेंटम देखने को मिलेगा, जैसे कि आपकी को फिर निफ्टी के एक्सपायरी में देखने को मिला। तो ऐसे में आप टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जहां पे 9 बजे टाइम प्रिडिक्शन किस देखिएगा डायरेक्शन में बैंक निफ्टी मूव करेगा 9:15 पे ये बताया जाता है। तो जाके देखिएगा यहाँ पे। और बड़ी अपडेट आ रही है, मल्टीपल अपडेट। सबसे पहले बात को शुरू करेंगे FII का डेटा, फिर मैं आपको बताऊंगा HDFC bank क्या देगा, गैप अप ओपनिंग देगा, और रिलायंस पे भी आपको शॉर्ट कवरिंग देखने को मिल सकती है। तीन बड़ी अपडेट इस पर्टिकुलर वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं FII ने देखिएगा आफ्टर लॉन्ग टाइम लगातार दो दिन तक क्या करी है, बाइंग करी है। आप देख सकते हो 23 अक्टूबर, 20 अक्टूबर, और मार्केट भी अपने क्रूशियल सपोर्ट पे है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे मार्शल, देखिए मार्केट भी क्या है, अपने क्रूशियल सपोर्ट पे देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में जो FII की बाइंग आई है इस पर्टिकुलर टाइम पर, तो इसे एक पॉजिटिव फैक्टर माना जा रहा है, क्योंकि मार्केट टोटली ओवरसोल्ड कैटेगरी में है। तो पहला पॉइंट ये है। सेकंड पॉइंट अगर आप देखेंगे तो इंडेक्स में इतनी बड़ी बिकवाली नहीं देखने को मिली है पिछले दो दिनों से, या फिर इस पर्टिकुलर मंथ में अभी तक, यानी कि FII ने इंडेक्स को बहुत ज़्यादा नहीं बेचा है, ये भी एक पॉजिटिव फैक्टर माना जा सकता है, और पिछले दो दिन से भी ज़्यादा नहीं बेचा है, तो ये one of the positive factor है। अब बात करेंगे सबसे पहले रिलायंस इंडस्ट्री के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है कि यहाँ पे डील डन कर दी है ब्लैक रॉक ने और मोदी से मिले हैं। अगर आप देखेंगे, आप चेकआउट कर सकते हैं पूरी तरीके से। CEO Larry Fink met with Mukesh Ambani of Reliance Industry, Prime Minister Narendra Modi in India on Tuesday, यानी कि आपको देखने को मिल रहा है आज के दिन। और यहाँ पे following the recent announcement of 300 million dollar joint venture with Jio Financial Service, the partnership is digital first initiative capitalizing of India's going investor base amid post COVID 19। तो अगर आप देखेंगे अब तक का सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट है आफ्टर कोविड 19, और ब्लैक रॉक लगातार यहाँ पे एक्सपेंशन करने की बात कह रहा है। Jio Financial Service is an initiative, ऐसा कहना है। आगे आपको और भी ज़्यादा देखिएगा मोमेंटम देखने को मिलेगा, तो ये बहुत ही पॉजिटिव फैक्टर है, क्योंकि आज के दिन अपडेट आई है तो कल इस पे रिएक्शन देखने को मिलेगा। और रिलायंस इंडस्ट्री का स्टॉक क्या है, पूरी तरीके से ओवरसोल्ड कैटेगरी में है। और अगर आप देखेंगे Asian asset despite a previously failed alliance with the DSP group. Company market stands at staggering 91 USD according to the investment pro data. और अगर आप देखेंगे यहाँ पे HDFC ग्रुप को भी लेकर काफ़ी ज़्यादा अच्छी अपडेट आ रही है, चूँकि ब्लैक रॉक देखेगा एक बड़ा फंड है और यहाँ पे अगर वो इन्वेस्ट कर रहा है टॉप ब्लू चिप स्टॉक्स में तो इससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती। आगे अगर आप बढ़ेंगे तो आप देख सकते हैं आगे इनके एक्सपेंशन प्लान भी पूरी तरीके से क्लियर हैं, जिससे इंडियन stock market को फायदा होगा, जो कि बहुत ही पॉजिटिव अपडेट है। आगे अगर आप देखेंगे HDFC bank, आपको पता ही है कि HDFC bank का ADR आपको ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहा है और आप देख सकते हैं ये यहाँ पे क्या हो रहा है, पॉजिटिव ट्रेड हो रहा है, जबकि HDFC bank last trading session में एक परसेंट की देखिएगा बिग फॉल में देखिएगा क्लोज हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे अचानक से HDFC bank में गिरावट देखने को मिली थी, 1500 का लेवल टच हुआ था, जैसा कि आपको सामने देखने को मिल रहा होगा। तो ऐसे में बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आप ये देखें कि 57 देखिएगा डॉलर के ऊपर देखने को मिल रहा है, ग्रीन में ट्रेड हो रहा है, तो कल आपको पॉजिटिव खुलता हुआ देखने को मिलेगा HDFC bank. और इसके बाद रिलायंस इंडस्ट्री तो देखिएगा टोटली ओवरसोल्ड कैटेगरी में है। क्या है? टोटली ओवरसोल्ड कैटेगरी में है। तो ऐसे में अगर रिलायंस इंडस्ट्री पे आप फोकस करते हैं तो इसमें कोई भी शंका दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि इनके लिए back to back positive update आ रही हैं। तो फोकस करिएगा इन तीनों अपडेट्स पे जिनका देखिएगा कल मार्केट में शॉर्ट कवरिंग का इंपैक्ट पड़ सकता है। Thank you so much.